हेलो एवरीवन, तो काफ़ी स्टूडेंट का काफ़ी समय से इंतज़ार था पैरामेडिकल और पॉलिटेक्निक का फॉर्म कब आएगा कब आएगा। तो बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद यानी कि बी सी ई बोर्ड द्वारा जो है सो एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो चलिए नोटिफिकेशन में क्या सब दिया गया है तो आप लोग को प्रूफ के साथ हम देखते हैं। तो नोटिफिकेशन को पहले हम लोग डाउनलोड कर लेते हैं और इसमें क्या सब दिया गया है उसके बारे में देखते हैं। तो डिप्लोमा सर्टिफिकेट यानी कि यहाँ पर देखिए इंपॉर्टेंट है, डिप्लोमा सर्टिफिकेट प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2022 कब है? 2022। और यह जो विज्ञापन जो है तो यह कब जारी किया गया? तो दिनांक आठ पाँच दो हज़ार बाईस, आठ पाँच दो हज़ार बाईस को यह जो नोटिफिकेशन वेबसाइट पे डाला गया है, इसका यह वेबसाइट है। तो इसमें दिया गया है कि डिप्लोमा सर्टिफिकेट प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा, डिप्लोमा सर्टिफिकेट प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के बारे में, तो पॉलिटेक्निक पार्ट टाइम चार वर्षीय और पॉलिटेक्निक अभियंत्रण पैरामेडिकल इंटरमीडिएट स्तर पर और पैरामेडिकल माध्यमिक, यानी कि पॉलिटेक्निक अभियंत्रण पार्ट टाइम चार वर्षीय या पॉलिटेक्निक अभियंत्रण या पैरामेडिकल, पॉलिटेक्निक, पॉलिटेक्निक अभियंत्रण, पैरामेडिकल या पैरामेडिकल माध्यमिक स्तर, ये चार फॉर्म है। तो चलिए इसके बारे में पढ़ते हैं क्या क्या इसका स्टेप्स है फॉर्म फिलअप करने का और कब से यह प्रक्रिया शुरू होगा फॉर्म फिलअप करने का। तो नीचे कुछ दिया गया है स्टेप्स, तो उसको हम पढ़ लेते हैं। तो यहाँ ऑनलाइन मेथड है, तो चलिए काफ़ी बेसिक से जानकारी बताएंगे। इसमें दिया गया है ऑनलाइन मेथड, अगर विद्यार्थी परीक्षा शुल्क का भुगतान, अगर कोई किसी विद्यार्थी फॉर्म फिलअप करना चाहता है तो वो ऑनलाइन भुगतान करना चाहता है तो क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड अथवा नेट बैंकिंग अथवा यूपीआई के माध्यम से करना चाहता है तो कर सकता है। वे कंप्यूटर स्क्रीन पर दिख रहे पेमेंट मेथड से मोड से ऑनलाइन ऑप्शन सेलेक्ट करके क्रेडिट कार्ड अथवा डेबिट कार्ड अथवा नेट बैंकिंग बैंक या यूपीआई के माध्यम से वो पेमेंट करना चाहता है तो कर सकता है। इसके बाद इम्पोर्टेंट हो जाता है यहाँ से क से, यानी कि किसी एक पाठ्यक्रम समूह के लिए। इसका मतलब होता है कि अगर किसी एक फॉर्म यानी कि पैरामेडिकल, पॉलिटेक्निक और अन्य चार फॉर्म है, तो अगर किसी एक को फॉर्म फिलअप करना चाहता है कोई स्टूडेंट, जो स्टूडेंट जनरल या ओबीसी से बिलोंग करता होगा उसको सात सौ पचास रुपया लगेगा, ठीक है। अगर वह स्टूडेंट एससी और एसटी से बिलोंग करता हो तो उसको चार सौ अस्सी रुपया लगेगा। कितना लगेगा? चार सौ अस्सी रुपया लगेगा। अगर कोई स्टूडेंट एससी और एसटी से बिलोंग करता है तो सिर्फ एक फॉर्म फिल करने का।
उसके बाद नेक्स्ट में दिया गया है कि किन्हीं दो पाठ्यक्रम, अगर मान लीजिए आप दो फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं, पैरामेडिकल का भी और पॉलिटेक्निक का भी, तो आप दो फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो एस यानी कि जनरल और ओबीसी से आते हुए यानी कि जनरल स्टूडेंट के लिए आठ सौ पचास रुपया लगेगा। अगर वहीं देखा जाए तो एससी और एसटी के लिए पाँच सौ तीस रुपया लगेगा। नेक्स्ट में दिया गया है किन्हीं तीन पाठ्यक्रम समूह के लिए, अगर किन्हीं तीन फॉर्मों को आप फिलअप करना चाहते हैं, अगर तीन फॉर्म को भरना चाहते हैं, आप ऑनलाइन करना चाहते हैं, तो उसमें जनरल यानी कि अति पिछड़ा वर्ग के स्टूडेंट को नौ सौ पचास रुपया लगेगा, जबकि एससी और एसटी स्टूडेंट को छः सौ तीस रुपया लगेगा। वहीं नेक्स्ट में दिया गया है क्या कि अगर कोई स्टूडेंट चारों फॉर्म फिलअप करना चाहता है, चार फॉर्म अप्लाई करना चाहता है पैरामेडिकल, ऊपर हम देखें पैरामेडिकल, पॉलिटेक्निक और अन्य दो फॉर्म है, तो अन्य स्टूडेंट को जो है अत्यंत पिछड़ा वर्ग यानी कि जनरल से ओबीसी से आता होगा स्टूडेंट, उनको लगेगा ग्यारह सौ पचास रुपया, जबकि एससी और एसटी के स्टूडेंट को सात सौ तीस रुपया लगेगा। उसके बाद है स्टेप सेवन यानी कि download part one part B यानी कि जो ऑनलाइन करने के बाद है क्या क्या से फॉर्म मिलेगा तो और सावधानी पूर्वक रखना होगा, तो इसके बारे में देख लेते हैं। तो इसमें दिया गया है कि परिषद द्वारा निर्धारित यानी कि जब हम ऑनलाइन करते हैं तो साइबर द्वारा निकाला गया कॉपी एक पार्ट वन, पार्ट ए और पार्ट बी में होगा, ठीक है, पार्ट ए और पार्ट बी में, तो दोनों को आप लोग सुरक्षित रख लेंगे, ठीक है। जिसमें एक में तो होगा रजिस्ट्रेशन, जिसमें आप लोग अपना एड्रेस और इम्पोर्टेंट जो है सो अपना उसमें मार्कशीट के अनुसार पर मैट्रिक के मार्कशीट के अनुसार या इंटर के मार्कशीट के अनुसार आप लोग इसमें फॉर्म फिलअप करवाते होंगे, तो वो होगा। और दूसरा होगा एक पेमेंट मेथड वाला, तो वो दोनों हार्ड कॉपी जो होगा पार्ट ए और पार्ट बी दोनों को संभाल के रखेंगे। नीचे आते हैं, नीचे आते हैं तो देखते हैं यहाँ पर ये ऑनलाइन प्रक्रिया कब से शुरू होगा। तो इसमें दिया गया है कि यदि अभ्यर्थी को ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरने के उपरांत पता चलता है कि आवेदन पत्र भरने में कोई सूचना, फोटो या हस्ताक्षर यानी कि सिग्नेचर में गलती हुई है तो उसे सुधार करने के लिए एडिट करने का मौका नौ छः दो हज़ार बाईस को दिया जाएगा। मान लीजिए फॉर्म फिलअप करते या फॉर्म भरवाते समय जो है ऑनलाइन करते समय हस्ताक्षर यानी कि सिग्नेचर या अपलोड फोटो में किसी कारण जो है सो गलती हो गया है तो उसको एडिटेड यानी सुधार करवाना चाहता है तो नौ छः दो हज़ार बाईस तक है इसका डेट जो है सो सुधार कर सकता है और दस छः दो हज़ार बाईस तक दिया जाएगा। नौ छः दो हज़ार बाईस से दस छः यानी कि चार दिन का जो डेट है सो सुधार करने का दिया जाएगा, उसके बाद कोई सुनवाई नहीं होगा। नेक्स्ट है इसका जो फॉर्म फिलअप होगा, इसका फॉर्म फिलअप जो होगा उसके बारे में देख लेते हैं। तो ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्टिंग डेट दिया गया है पंद्रह पाँच दो हज़ार बाईस से, यानी कि नोटिफिकेशन तो जारी कर दिया है आठ पाँच दो हज़ार बाईस को ही, लेकिन ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो स्टार्टिंग होगा संबंधित महत्वपूर्ण तिथियां दिया गया है। तो ऑनलाइन स्टार्टिंग जो होगा वो पंद्रह पाँच दो हज़ार बाईस से स्टार्ट होगा और ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन क्लोजिंग डेट यानी कि लास्ट डेट जो होगा वो सात छः दो हज़ार बाईस ग्यारह बज के उनसठ यानी कि बारह बजे यह क्लोजिंग कर दिया जाएगा वेबसाइट को। नेक्स्ट है लास्ट डेट पेमेंट थ्रू चलन, तो ये है चालान जो है सात छः दो हज़ार बाईस को होगा। नेक्स्ट तो ये था। उसके बाद ऑनलाइन एडिटिंग एप्लीकेशन फॉर्म, तो ये सब तो उतना इम्पोर्टेंट है नहीं, जो इम्पोर्टेंट था हम बता दिए। उसके बाद तो इतना आप लोग याद रखिए, यह जो फॉर्म रजिस्ट्रेशन होगा वो पंद्रह पाँच दो हज़ार बाईस से स्टार्ट होगा और सात छः दो हज़ार बाईस को यह क्लोज हो जाएगा, यानी कि लास्ट डेट है सात छः दो हज़ार बाईस। और इम्पोर्टेंट था यह मेथड, जो काफ़ी सारे स्टूडेंट का डाउट रहता है कि सर हम लोग का एस टी एस टी का एस सी का कितना रुपया लगेगा, तो आप जान हम यहाँ बता दिए हैं काफ़ी सारे। अगर चारों फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो एस सी और एस टी के स्टूडेंट के लिए सात सौ तीस रुपया लगेगा, जबकि अन्य स्टूडेंट को जनरल ए बी सी सी आता होगा उसको ग्यारह सौ पचास। अगर किन्हीं तीन फॉर्म को फिल करना चाहते हैं तो नौ सौ पचास रुपया लगेगा। अन्य यानी कि ओ बी सी और जनरल से आते होंगे और एस सी एस टी के लिए छः सौ तीस। और दो फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं मान लीजिए पॉलिटेक्निक और पैरामेडिकल तो पाँच सौ तीस रुपया लगेगा एस टी और एस सी छात्रों के लिए, जबकि अन्य ओ बी सी और जनरल से आते हुए स्टूडेंट को आठ सौ पचास। जबकि एक फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं तो जनरल स्टूडेंट के लिए सात सौ पचास लगेगा, जबकि एस टी और एस एस सी स्टूडेंट के लिए चार सौ अस्सी रुपया लगेगा। तो ये था पैरामेडिकल फॉर्म के बारे में इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन से संबंधित जानकारी। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ, तो आज के लिए इतना है। Thank you. जय हिंद, जय भारत।